हेलो दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाल है गुरू ट्रेड सेवन एपस के बारे में क्या आपको पता है कि गुरू ट्रेड सेवन से आप अगर विड्रॉल करते है तो वो कितने दिन में आपके अकाउंट में विड्रॉल सक्सेस हो जाता है तो नहीं जानते जरूर देखे और विडियो पसंद्द आये समझ मैं तो वीडियो को लाइक जरूर कर दे कोई भी समझ से हो तो कमेंट करके इस विडियो पर बता सकता है तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं सबसे पहले तो आपके सामने यह पेज आ जाता है जिसमें आपने यहां पर जाना है मी पर ठीक है कहां लाश्ट में यहां पर मी पर वहां और आपको एक और आप्शन मिलेगा मी पर एक बर क्लिक करना है जिसमें यहां लिखावा है विड्रॉल विड्रॉल पर एक बर क्लिक करें वीड़ॉल पर एक बार क्लिक करने के बाद में आपका PTM नंबर पूछेगा पेटियम नंबर यहांपर इंटर करना पड़ता है हमें सबको आपको पताईए यहांपर पेटियम नंबर इंटर करना पड़ेगा wallet name, पेटियम नेम उसके बाद में आपको कितना रुपया चाहिए यहां इंटर करना पड़ेगा उसके बाद हम नीचे जा सकते हैं यहां पर देख सकते हो एक दिन में आप पाँच बार ट्रांजेक्शन कर सकते हो उसके बाद में मैक्जिमम अमाउंट ट्रांजेक्शन आप 800 रुपया ज्यादा से ज्यादा मतलब कम से कम आप 800 रुपया विड्रॉल कर सकते हो उसमें से 200-300 रुपया पेटियम ले ले लेता है और 500 आपको मिलता है ठीक है तो अगर आपके आकॉन में 800 रुपया से कम है तो आप विड्रॉल नहीं कर सकते उसके बाद और नीचे देखिए आप जो withdrawal करते हैं किसी-किसी बंदे का बहुत सा कमेंट्स आती है उसमें पूछते हैं कि सर अभी तक हमारा withdrawal हुआ नहीं है withdrawal होने के लिए 90% लोगों का एक ही दिन में हो जाता है लेकिन कुछ percentage लोग हैं जिनके नहीं सक्सेस हो पाता वो next working days में होगा मतलब कुछ दो या तीन दिन बाद भी हो सकता है तो जैसे कि आपने देख लिया यहाँ पर withdrawal कितने दिन में होता है आपको पता चलेगी या है 90% लोगों का तो एक दिन में हो जाता है लेकिन बाकि 10% लोगों का 3-4 दिन में withdrawal हो जाता है तो यह रहाँ आपका problem solve हो गया होगा आपको वीडियो समझ में आई होगी वीडियो कितने दिन में होता है तो वीडियो को एक like कर दो और हमारे चानल को subscribe कर दो ताकि इस ommesटेट्स हम अब्लूड करते रहे हैं धन्यवाद